प्रदेश सरकार ने यूपी पुलिस सिपाही भरती परीक्षा रद करने का दिये आदेश, आगामी छे माह के भीतर ही पुन परीक्षा कराने के दिये आदेश स्योहारा में हर्शोल्लास के साथ मनाया गया संत शिरोमणी गुरु रविदास का 648 वन जन्मोट्सव, रविदास जन्मोट्सव, कमेटी के नितरित्व में नगर में निकाली गई विशाल शोभायात्रा अमरोहा के हसनपुर में धूमधाम के साथ मनायी गई संत शिरोमणी रविदास जयन्ती जयन्ती के मौके पर निकाली गई शोभायात्रा इस दोरान छुआ छूत को मिटाने के लिए संत रविदास द्वारा किये गए कारियों पर डाला गया प्रकाश धामपुर के ग्राम कुंडीपुरा के दारपुर में ब्लोक प्रमुख क्षमा हेमलता चौहान ने संत शिरोमणी रविदास जयन्ती की प्रतिमापर की पुषपांजली अर्पित ग्रामवासियों के साथ प्रसाद किया गया ग्रहन रेहड में बाइक और टेम्पो की टककर में बाइक सवार दो लोग घायल घायलों को पुलिस ने अस्पताल में कराया भरती चिकित सक ने एक की हालत नाजुक बताते हुए हायर सेंटर किया रेफर धामपुर में तक्नीकी खराबी के कारण फंसी ट्रेन ट्रेन में सवार यात्री हुए परेशान सहारनपुर से मुरादाबाद जा रही थी ट्रेन लगभग तेड़ घंटे तक फंसी रही ट्रेन मतुरा में देखी तेंदुए की हलचल एक तेंदुए का वीडियो सोशल मीडिया पर हो रहा वाइरल वीडियो वाइरल होने के बाद वन विभाग तेंदुए की तलाश में जुटी बिजनौर में संत रविदास जैन्ती के मौके पर बिजनौर में निकलेंगे करीब 450 से अधिक जुलूस पुलिस ने सुरक्षा व्यवस्था के किये कड़े और पुखता इंतजाम मंदिरों को सजाया गया और पुलिस अधिक शक ने गश्ट कर देखी व्यवस्थाएं अमरोहा के गजरॉला में भानपुर फाटक के पास ट्रेन के आगे कूद कर एक इंटर के छात्र ने की आत्महत्या घरवालों के डाटने से था नाराज तीस किमी दूर जाकर की आत्महत्या पुलिस ने शव को पोस्ट मार्टम के लिए भेजा अमरोहा के गजरॉला में अखिलेश सरकार के समय ब्लॉक प्रमुख रहे हाजी मुम्ताज अली उर्फ हाजी भुट्टो पर ठगी की एफाई आर हुई दर्ज आरोप है कि बालु खनन का पट्टा दिलाने के नाम पर एक करोड हड़ पे मांगने पर की मार बीट यूपी में राहुल गांधी की भारत जोडो न्याय यात्रा का दूसरा चरण मुरादाबाद से हुआ शुरू राहुल के साथ प्रियंका गांधी मुरादाबाद से फतहपुर सीकरी की यात्रा में हुई शामिल जिगरद्वार पर राहुल गांधी ने लोगों को किया बोधित मंडल मुरादाबाद में पहली बार अभी तक दीजी चैनल का डिजीटली महाफतार अब आपके मोबाइल में होगा न्यूज एवं मनुरंजन का अनुखर संसाथ गूगल प्ले स्टोर में जाकर अभी तक दीजी चैनल डाउनलोड करें और अपने मोबाइल में झाल